इस्राइल गाजा और धक्षिन लेबनान के लावा बेरू तक लगातार हमले कर रहा है इस्राइल के हमले के जवाब में हिजबुला ने ड्रोन से मिसाल दागी है लेकिन युद्धों में इस्राइल का बड़ा जटका नैटो के तीन देशों ने उसे दिया है तुर्की के प्रेजिडेंट अर्दोवान के दाओ से इस्राइल बहुत बड़ी मुश्किल में घिरता नजर आ रहा है मुद्धों में घुम आए ऐार्याबं कोषे की अघके रहाँ से एल आप थे एक। दोपर्स। प्रेजकी के माशे क्यात का झानल युजू ऑख प्रेशल आपी और अनौрь इस्राइल। म्जए इस्राइल का बाहुत का रचा मुड़ा ऑ्सकร alleen।जू मद़्World साथ फ्रंट पर बरावर की मार चल रही है लेकिन नेतन्याहु को जिन देशों से युद्ध में साथ की उमीद थी वो भी एक एक कर रुख बदलते जा रहे हैं नेतन्याहु का ये गुस्सा ये जुन्जलाहट यू ही नहीं फ्रांस ने इसराइल को हत्यार सप्लाई तक ठप कर दी है युद्ध में साथ देने की बात तो दूर है जिसके बाद नेतन्याहु फ्रांस पर फट पड़े है मैकरों को खरी खोटी सुनाने भर पर बात खत्म नहीं हुई है ब्रिटेन ने सिगनल दिये है कि इसराइल का साथ देने की ताकत फिलहाल उच में नहीं ब्रिटेश पीम कीर स्रार्मन ने इसराइल से सैयम की अपील की है साथ ही ये भी कलियर किया कि ब्रिटेन को घाजा युद्ध से नुकसान हुआ है यानि नेटों के तीन ताकतवर देश इसराइल से दूरी बनाते दिख रहे हैं इसमें पहला देश है तुर्की जिसने पहले ही इसराइल के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है दूसरा फ्रांस जिसने इसराइल के हत्यार सप्लाई रोक कर नेतन्याहू को सेट बैक दिया है तीसरा ब्रिटेन जो इरान इसराइल युद्ध से दूरी बनाने की दुहाई दे रहा है नेटों फोर्चिस के 32 देशों में ये तीन देश ऐसे हैं जिनकी सहन ने शमता सिर्फ अमेरिका से कमा की जा सकती है इन जैसे कैयी और देश हैं जो इसराइल के लिए अपना नुकसान नहीं जहलने का बाहना बना सकते हैं तो क्या सिर्फ अमेरिका ही इसराइल को बचाने आएगा इसराइल और अमेरिका मिल कर क्या अरब लीग के 22 देशों से युद्ध जीत पाएंगे इस्राइल की मुश्किले दिन बढ़ती जा रही है जिसका असर यूद के मैदान में साफ दिख रहा है इस्राइल के हमले तेज होते जा रहे है गाजा में भी और लिबनान में भी इस्बुल्ला दो मिसाइले मारता है बदले में अजराईल 200 धमा के कर रहा है मार कितनी तगडी है, कितनी विद्वनसक है, कितनी जोरदार ये बस बेरूत के द्रिश शबता रहे है लडाई बडी भीशन हो रही है एजबुल्ला फाइटर्स कादम उखरता जा रहा है सारा जोर लगा कर भी लडाका ग्रूप, इसराईल के आगे टिक नहीं पा रहा तस्वीरे 5 अक्तूबर की राथ हुए हमले की है बेरूत हवाई अड़े के करीब, गोल्डन पलाजा पर बम परसा है जमीन फाल दमाके के बाद यहां भीशन आग लगी आग की लप्टे आसमान चूने लगी बम विस्पोर्ट ने इतनी चिंगारी उगली कि बगल का गैस स्टेशन भी जद में आ गया इसराईल ने इस इलाके में कुलाट धमाके किये राद भर हमला होता रहा, जिसमें हिजबुल्ला को भारी नुकसान हुआ 6 अक्तूबर की सुबा इससे भी भ्यानक द्रिश्य बेरूत में दिखाई देने लगे एक धमाका बारूत से पढ़ गया बेरूत धुए के गुबार से आसमान धग गया जब धुआ छटा तो द्रिश्य दिल दहलाने वाला था मटिया मेट हो चुकी थी बहुमंजिला इमारत खंडर में जिंदगी तलाश रहे थे लोग इसराइल ने रात और दिन का फर्क मिठा कर अब हिजबुल्ला को तबह करना शुरू कर दिया है सबसे भीशन हमले दक्षिन लिबनान में हो रहे हैं जहां हिजबुल्ला का तनल नेटवर्क है नेतनियाहु साफ बता चुके हैं कि हिजबुल्ला के निस्तनाबूत किये बगएर ये युद्ध नहीं रुकेगा लेकिन हिजबुल्ला भी हार मानने को तयार नहीं इरान ने नए हिजबुल्ला चीफ का नाम भी फाइनल कर लिया है बताया जा रहा है कि नया हिजबुल्ला चीफ खामनेई का खासम खास होगा हिजबुल्ला के नए चीफ का नाम इबराहीम अमीन अलसयत बताया जा रहा है इबराहीम ने 1985 में हिजबुल्ला के घोशना पत्र जिसे ओपन लेटर कहा गया उसको सारवजनिक किया था इबराहीम अमीन 1992 और 1996 में हिजबुल्ला के लोयल्टी टू दा रेजिस्टन्स ब्लॉक के तहत लिबनान की संसत के लिए चुने गए थे साल 2001 में हिजबुल्ला की शूरा काउंसिल में चुने जाने के बाद इबराहीम हिजबुल्ला की पॉलिटिकल विंग के हेड है इबराहीम लेबनान की राजनीती में बड़ा नाम है सभी पार्टियों में उनकी खदर की जाती है लेकिन इबराहिम को हिजबुल्ला चीफ की गद्दे दिलवाने में जो सबसे एहम बात है वो ये कि उन्हें खामनेई का खास माना जाता है इबराहिम अमीन हिजबुल्ला और एरान के बीच कूटनीतिक सम्मंदों को मजबूत करने वाले लीडर बताये जाते हैं कई मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक इबराहिम अरान के जियाततर राजनाईकों से सीधे संपर्क में रहते हैं हिजबुल्ला के रणनीती तैयार करने में इबराहिम अमीन का एहम रोल रहता है लिबनान और एरान के रिष्टों की एहम कड़ी इबराहीम आयातुल्ला खामनेई के एक करीबी बताये जाते हैं नए हिजबुल्ला चीफ के तौर पर जिन इबराहीम अमीन का नाम सामने आया है उनका बैक्ग्राउंड इसराइल को डराने वाला है इबराहीम अमीन अलसायत लेबनान के बैका के हाउचल नभी गाउं के रहने वाले हैं साल 1981 में बेरूत की लेबनानी उनिवरस्टी से केमिस्ट्री में ग्रैजुएट अमीन विदेश में भी पढ़ाई कर चुके हैं इबराहीम ने 1984 में फ्रांस के स्टार्ट्सबर्ग उनिवरस्टी से मास्टर्स की डिग्री ली साल 1987 में उन्होंने ओर्लियंस उनिवरस्टी से केमिस्ट्री और फिजिक्स में पिएजडी बी की Modern Education के साथ मदर्से से मजभी तालीम लेने वाले इबराहीम अमीन अमल अंदोलन से भी जुड़े रहे थे लेकिन बाद में अमल पार्टी छोड़ हिजबुल्ला की टॉप लीडर्शिप में इबराहीम शुमार हुए शुकरवार को इबराहीम के हमले में इबराहीम के भी मारे जाने के आशंका जताई गई थी लेकिन वो जिन्दा हैं सही सलामत है ऐसे में अब हिजबुल्ला का टोटल कंट्रोल तै माना जा रहा है अबराहीम की लीडर्शिप में हिजबुल्ला फिरुट खड़ा हुआ तो इजबुल्ला को 2006 जैसी जंग से सामना होगा जिसमें हिजबुल्ला फाइटर्स ने इजबुल्ला फाइटर्स ने इजब तक नहीं रुकेगा जब तक उसके सभी दुश्मनों का सफाया नहीं होता नेतनियाहू ने साथ फरंट और साथ दुश्मनों के सफाया की कसम एक बार फिर से दोहराई है तो निदेनों गम बावन यशीर और गम पाम प्सूट थेजबुल्ला लगन इसराईल पौलत नेगद इरान वे अश्लिखिम शला गम बागना वे गम बातकफा अनको नदा लागन अला अजमेनो और अनको नफ़ाल लफी है करोना पशुट श्मीशे पोगया बानो और मतखने लिफगौा बानो अनको नफ़ाइबुल्ला नेतन्याहू ने जितना जोड लेबनान में लगा रखा है उससे कहीं ज्यादा पावर गाजा में जोक रखी है क्योंकि इसराईल का सबसे बड़ा विलन अब भी सही सलामत सुरंग में छिपा बैठा है हमाज चीफ याहिया सिन्वाल लेबनान फ्रंट पर युच्छिडने से मजबूत भी होने लगा है जिसे देखते हुए नेतन्याहू ने गाजा में ग्राउंड उपरेशन में तेजी लाने को अडर दिये है गजा के जबालिया में इसराइल डिफेंस फोर्स की तीन डिविजन ग्राउंड उपरेशन में उतर गई है आईडियाफ की 162, 401 और 460 वी बखतरबंद ब्रिगेड ने हमाज की सुरंग मेर सर्च उपरेशन चला रखा है जबालिया में नितन्याहू आर्मी ने हमास के दरजनों अड़े और हत्यार डीपो बरबाद किये है मगर अब भी यहिया सिन्वार इसराइल के हत्ते नहीं चड़ा है इसराइल जानता है कि हमास चीफ के जिन्दा रहते ये युद्ध खत्म नहीं होने वाला सिन्वार के सफाय के साथ हमास और इरान को भी इसराइल सबक सिका कर ही शान बैठने वाला है